टर्मिनेटर वूट प्रिजर्वेटिव ब्रश या स्प्रे से लगाने पर लकड़े के अंदर तक जाता है और दीमक को दूर रखता है तो हो गई ना ये परनीचर की वाक्सीन जी बिलकुल और इसके कई सारे फाइदे हैं जैसे की ये इको फ्रेंडली है इसका मतलब ये कि इससे परियावरन को कोई नुकसान नहीं है और इसी सबसे खास बात ये कि ये पूरी तरह से हर्बल है यानि इसके अंदर ऐसे कोई भी केमिकल नहीं जो आपके शरीर को हानी पहुचाते है ये सुनने में तो बहुत अच्छा लग रहा है पर पॉलिशिंग के साथ इसकी क्या जरुरत है पॉलिश तो वैसे ही लगड़े को पुरी तरह डग देता है बात तो बिल्कुल सही कह रहा है विमल जी लेकिन दीमक को अंदर घुसने के लिए एक छोटी सी जगा काफी होती है अगर पॉलिशिंग करते वक्त एक भी रह गया तो दीमक अंदर चली जाएगी और आपको पता भी नहीं चलेगा पर मुझे बजट भी तो देखना पड़ता है अरे फिकर क्यों कर रहे है विमल जी टर्मिनेटर वूट प्रिजर्वेटिव बिल्कुल किफायती है ये देता है एक लिटर में एक सो साथ स्क्वेर फीट की कवरेज यानि टर्मिनेटर वूट प्रिजर्वेटिव का खर्चा होता है आपके ओवरॉल फरनेचर के खर्चे का मातरा एक प्रतिशन अब एक प्रतिशन खर्चा बचाने के लिए आप फरनेचर और आपकी इज़त को क्यों खत्रे में डाल रहे है मेरी इज़त को कैसा खत्रा अगर आपके बनाए हुए फरनीचर पर धीमक लग जाए तो कस्टमर आपसे नाखुश होगा और कस्टमर नाखुश होगा तो आपका नाम आगे रिफर नहीं करेगा अब इससे मार्केट में आपका नाम तो खराब हो गया ना यह तो मैंने सोचा नहीं आती इसलिए विमल जी ने अपने फरनीचर को वाक्सीन यानि टर्मिनेटर वुड प्रिजर्वेटिव लगवाने का फैसला किया आप ये फैसला कब ले रहे हैं तो आज ही ले आए तर्मिनेटर वुड प्रिजर्वेटिव तर्मिनेटर की वाक्सीन लगाओ दीमत दूर बगल